जीवन साथी कौन है? ये बड़ा एहम सवाल है चले कुछ आप्शन्स मैं देता हूँ A. मा B. पिता C. पत्नी D. बेटा E. पती F. बेटी या H में आप ले लीजी दोस्त अगर आप ऐसा सोचते हैं तो ऐसा बिलकुल नहीं आप यहां इस बात का ब्रह्म पाले हुए हैं इसलिए वक्त रहते संबल जाने की जरूरत है वास्तविक जीवन साथी आपका शरीर है एक बार जब आपका शरीर प्रतिक्रिया देना बंद कर देता है तो कोई भी आपके साथ नहीं होता है जन्म से लेकर मृत्यू तक आप और आपका शरीर एक साथ रहते हैं आप अपने शरीर के साथ क्या करते हैं यह आपकी जिम्मेदारी है और वो आपके पास वापस आ जाएगा जितना अधिक आप अपने शरीर के देख भाल करेंगे ये उतनी ही आपकी देख भाल करेगा आप क्या खाते हैं, आपका खान पान कैसा है आप फिट रहने के लिए क्या करते हैं आप तनाओं से किस तरह से निपटते हैं आप अपने शरीर को कितना आराम देते हैं कितना इसको काम में लेते हैं आपका शरीर तै करेगा कि ये किस तरह है और कैसे प्रतिक्रिया देगा याद रखें कि आपका शरीर स्थाई पता है जहां आप रहते हैं आपका शरीर आपकी परिसंपत्ती देंदारी है जिसे कोई और साजार नहीं कर सकता आपका शरीर आपके जिम्मेदारी है क्योंकि आप ही इसके वास्तिविक जीवन साथी है हमेशें फिट रहें अपना ख्याल रखें पैसा आता है और चला जाता है रिष्टेदार और दोस्त इस्थाई सदसे नहीं हो सकते आपके अलावा कोई भी आपके शरीर की मदद नहीं कर सकता और ये इस दुनिया का सबसे कड़वा सच है कि जब तक आप स्वस्त हैं आप सभी को अच्छे लगेंगे जैसे ही आपके शरीर ने साथ छोड़ा आप जिनके प्यारे थे उन सभी को बोजी लगने लगेंगे फिर चाहे वो आपका और आप उनके कितने ही प्यारे क्यों ना हो इसलिए समय रहते स्वास्थि पर ध्यान दीजी अच्छा खाएं सभी का अच्छा सोचें अच्छा पहने सादा जीवन और उच्च विचार रखें प्रणायम लेंक्स्टन के लिए ध्यान मन के लिए युगासन दिल के लिए लंबा चलें आपों के लिए अच्छा खाएं जिसमें फल, सबजी, अंकुरित अनाज शामिल करें आत्मा के लिए शुद्विचार और अंत में इस दुनिया के लिए अच्छे काम करें अपना ख्याल रखें